प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कल दिल्ली में सिख बुद्धिजीवियों के एक प्रतिनिधिमंडल से मुलाकात की है। सिख प्रतिनिधियों ने प्रधानमंत्री मोदी से मिलकर उनका अभिवादन किया।
जितना चिंतित और जितना concern prime minister Shri Narendra Modi ji हैं सिख समुदाय के लिए, कम से कम मैंने भी सैंतीस साल की सर्विस की है रिटायरमेंट से पहले, इस तरह का मुझे देखने को नहीं मिला। और मैं समझता हूं कि हर सिख को, हर पंजाबी को, हर इंडियन को उनके साथ कंधे से कंधा मिला के अपनी कम्युनिटी के लिए, अपने प्रदेश के लिए और अपने देश के लिए काम करना चाहिए।
इस देश के इतिहास के अंदर ऐसा प्रधानमंत्री शायद ही मिले जो हमेशा हर समुदाय को, ये नहीं कि खाली सिख समुदाय, सारों को इकट्ठा लेके चलने की बात की जाए। और जैसे उन्होंने आज हमें खुद इनवाइट करके यहाँ पर बातें की, जिस तरीके से हमको अपने विचार बताए कि जो इस देश को इकट्ठा करने के लिए जो हमारे मनों के अंदर में थी उसका भी बड़ी क्लैरिटी हुई। और आ, मैं समझता हूँ कि प्रधानमंत्री जी ने जो पिछले सात सालों में खास तौर से दिल्ली के सिखों के लिए जो एसआईटी बना के उन्नीस सौ चौरासी के कातलों को अंदर किया, उसका दिल्ली के लोगों के अंदर बहुत उनका सत्कार है।
मोदी साहब के साथ इंटरेक्शन बहुत बढ़िया रहा। एक इतने बड़े लीडर के साथ जमीनी तौर पर जुड़कर देश की छोटी छोटी समस्याओं पर डिस्कशन करना बहुत प्रभावी रहा। मैं ये कहना चाहता हूं कि मोदी जी जैसा प्राइम मिनिस्टर अगर हम उनको पूर्ण बहुमत दें हर एक राज्य में, तो वो देश का मुस्तकबिल, देश का फ्यूचर प्रॉपर तरीके से बदल सकते हैं और हमें उस रास्ते में ले जा सकते हैं जिसके हम कामना करते रहे हैं।
मोदी जी को देख के ही पहले तो उनका ऑरा से ही प्रभावित हुए, रियलाइज किया वो कितने सेंसिटिव हैं हर एक इशू पे। अब स्पेशली जैसे हम सिख माइनॉरिटी से हैं, फिर भी उन्हें हर एक बारीकी की चीज़ के बारे में मालूम है। पंजाबी चाहे वो लैंग्वेज क्यों ना हो, उन्होंने बताया कि जो मातृभाषा है हमारी वो कितनी इंपॉर्टेंट है।
बहुत ही इतना इनफॉर्मल माहौल मैंने कभी सोचा भी नहीं था अपनी लाइफ में कि ऐसा हो सकता है। बहुत ही एक अच्छा महसूस हुआ जिस तरह उन्होंने समझने की कोशिश की कि सिखों के मन में क्या इश्यूज हैं, क्या उनकी एस्पिरेशंस हैं, क्या भावनाएं हैं और उनको कैसे रिजॉल्व किया जा सकता है।